Hello everyone, welcome to Shalini Makeup Mantra. Hi friends, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि अच्छे ही होंगे। फ्रेंड्स, मेरे पास बहुत दिनों से मैसेज आ रहे थे Open Pores के लिए। कई सारे ऐसे लोग हैं जिनको Open Pores की बहुत प्रॉब्लम हो रही है, तो इसीलिए मैं आपके लिए ये वीडियो आज लेकर आई हूँ Open Pores के लिए। आज मैं आपको तीन तरीके बताऊंगी Open Pores को ठीक करने के लिए। देखिए, ये बिल्कुल से क्लोज तो नहीं हो सकते हैं, लेकिन हाँ, बस ये थोड़ी मिनिमाइज हो जाएंगे। हमें अपनी फेस की, अपने स्किन की बहुत केयर करनी चाहिए। तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ Open Pores कैसे ठीक करें। हाँ जी, तो तीन तरीके से हम Open Pores ठीक कर सकते हैं। वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं Open Pores को ठीक करने के लिए, लेकिन यहाँ पर मैं तीन तरह से आपको बताऊंगी। Three home remedies open pores को ठीक करने के लिए तीन होम रेमेडीज आपको बताऊंगी। सबसे पहली है कि खीरा, मतलब कि जो कुकुम्बर होता है, जिसे हम खीरा भी बोलते हैं, उसको हम कद्दूकस से किस लेंगे, फिर उसका जो रस है उसको निकालेंगे। उसके रस को हम आइस क्यूब की जो हमारी ट्रे होती है उस पर हम उसको डालेंगे खीरे के रस को, फिर उसको आइस क्यूब बनाएंगे, उसको फ्रीज़र में रखेंगे और आइस क्यूब बनाएंगे। जब वो जम जाएगी तो फिर हम एक कपड़े में उसको निकालेंगे। कपड़े एक कपड़े में उसको हल्का से उसको लपेटेंगे, ज़्यादा फोल्ड वैसा नहीं करना, सिर्फ ऐसे पतले से कपड़े में उसको रखेंगे और फोल्ड करके उसको अपनी स्किन पे हल्का हल्का रब करेंगे, जब तक कि वो जो हमारा आइस क्यूब है वो बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए, तब तक कि हम अपने स्किन में उसको रब करते रहेंगे। तो कुछ दिनों में देखना आपको काफ़ी फ़र्क इससे लगेगा, हमारे Open Pores में काफ़ी फ़र्क आपको लगेगा। और हमारा जो दूसरा तरीका है वो भी कुछ इसी तरह है। जिस तरह हमको खीरे का आइस क्यूब बनाना है, उसी तरह हमको एलोवेरा का भी आइस क्यूब बनाना है। तो सबसे पहले हम एलोवेरा को निकालेंगे। सबके घरों में एलोवेरा होता होगा, और अगर नहीं भी है तो एक दूसरे के घरों से हम मांग सकते हैं या फिर ले भी सकते हैं कहीं से भी, वो आसानी से हमको मिल जाता है। तो हम एलोवेरा लेंगे, उसका एलोवेरा को बीच से काटेंगे, फिर उसका जो रस होता है एलोवेरा का उसको निकालेंगे।
उसको रस को निकालेंगे। फिर उसको रस को निकालने के बाद हम उसको भी आइस क्यूब में डालेंगे। जो हमारी आइस क्यूब की ट्रे है उसमें हम डालेंगे, उसमें आइस क्यूब जमाएंगे, थोड़ी देर फ्रीज़र में रखेंगे, दो घंटे दो तीन घंटे में वो आराम से जम जाएगी। बस फिर उसको जब वो जम जाएगी, आइस क्यूब बन जाए तो उसको हम एक कपड़े में निकालें और उसमें कपड़े में हल्का सा उसको लपेटें और उसको फेस पे रब करें आइस क्यूब को। हमको जो आइस क्यूब जो हमने तैयार की है एलोवेरा की और खीरे के रस की, उसको हमें डायरेक्टली नहीं लगाना है, वो हम कपड़े पे लपेट कर ही लगाएंगे। डायरेक्टली लगाएंगे तो वो हमको हार्मफुल भी हो सकता है, इसीलिए हम उसको कपड़े में लपेट कर लगाएंगे। ठीक है, बस उसको भी जिस तरह खीरे के रस को आइस क्यूब को लगाना है उसी तरह हमको एलोवेरा के रस के आइस क्यूब को भी उसी तरह ही रब करना है, कपड़े पे लपेट के उसको भी। ठीक है, बस उसको भी रब करेंगे, आइस क्यूब खत्म हो जाएगा जब तक कि उसको रब करना है। डेली ही ऐसा करना है। और ध्यान रखें, जब भी हम अपनी स्किन से रिलेटेड कुछ भी हम उसके रेमेडीज करते हैं तो हम गर्मी में बिल्कुल ना जाएं। जब हमारा किचन से रिलेटेड काम सारा खत्म हो जाए या हम धूप में भी हमको नहीं जाना है और किचन का काम खत्म कर देना है, जिससे कि हमें गैस के पास भी नहीं जाना पड़े। जब हम फ्री हो, फ्री टाइम पे हम उसको करेंगे, ये होम रेमेडीज हम करेंगे, उसके बाद हम थोड़ी देर रिलैक्स करेंगे, फिर देखना आप कितनी जल्दी आपके Open Pores में आपको आराम मिलता है और इससे हमारी पिंपल्स की प्रॉब्लम भी दूर होती है। ये हमारे Open Pores और पिंपल्स की प्रॉब्लम्स को दोनों को दूर करेगा। तो दोस्तों, हमारा तीसरा तरीका ये है कि हम जो हमारा टमाटो होता है, टमाटो के रस को भी हम इसी तरह आइस क्यूब में, और अगर टमाटो के रस को हम आइस क्यूब में नहीं भी अगर करना चाहें तो हम टमाटो को स्लाइस में काट लें और उसको रब करें। बस उसको इसी तरह बस रब करना है, पूरे फेस पे रब कर लें अच्छे से और डेली ही ऐसा करें। ऐसा करने से धीरे धीरे हमारी सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएगी और हमारी Open Pores और पिंपल्स और दाग धब्बे सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि मैं आइस क्यूब कैसे बनाएं इसकी वीडियो आपको बना कर दूं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप मुझसे जो भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताऊं कि हम कुकुम्बर के रस को और एलोवेरा जेल को किस तरह हम उसका यूज़ करें, यूज़ करना बताएं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो हमारी आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है और हम अब मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो चलती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। बेल आइकन दबा कर रखें जिससे कि मेरी सारी नोटिफिकेशन आप तक जाती रहे।
और मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो प्लीज़ बेल आइकन दबाना ना भूलें और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें। Bye bye.